आज के वीडियो में मेढक तथा टोड में अंतर बताएंगे, अर्थात differences between frog and toad. तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले अंतर को देखते हैं। मेढक जल में या जलाशयों के समीप रहता है। जो मेढक है या तो जल में रहता है या तो फिर जल के आसपास की जो भूमि होती है वहां पर पाया जाता है। जबकि जो टोड होता है यह मैदानों में, पत्थरों के ढेरों के आसपास या घास में रहता है या गमले हैं इनमें बैठा रहता है, यानी सूखी जगहों पर रहता है। और फिर दूसरा अंतर है, मेढक दिनचर जंतु है, दिन में निकलता है, दिन में दिखाई देता है। जबकि जो टोड है यह रात्रिचर जंतु होता है, रात में निकलता है, मतलब यह रात्रि में अधिक सक्रिय रहता है, जबकि मेढक दिन में अधिक सक्रिय रहता है। नेक्स्ट है, मेढक की देह बड़ी और कटावदार होती है। जो मेढक की देह होती है, बॉडी होती है, वो थोड़ा सा बड़ी होती है और कटावदार होती है और इसमें मध्य पृष्ठ रेखा पाई जाती है। जो बीच वाली रेखा है, डॉर्सल लाइन है, वो पाई जाती है। जबकि जो टोड होता है, टोड की देह भित्ति भद्दी होती है और फूली हुई होती है, भद्दी भद्दी से फूली सी होती है। और इसमें जो डॉर्सल लाइन होती है, जो मध्य पृष्ठ रेखा होती है, यह नहीं पाई जाती है, जबकि मेढक में पाई जाती है। नेक्स्ट है, मेढक की खाल चिकनी तथा चमकदार होती है। जो मेढक की खाल है वो चिकनी होती है और चमकदार होती है, लसलसी सी होती है। जबकि जो टोड है, टोड की जो त्वचा होती है वो खुरदरी होती है और सूखी होती है। खुरदरी सी है, सूखी सी है, चपचपी या लसलसी नहीं होती है। फिर अगला है, मेढक का सिर का अगला भाग प्रोथ जो होता है वो नुकीला होता है, यानी सिर के आगे का जो भाग है जिसे प्रोथ कहा गया है ये नुकीला होता है। जबकि जो टोड होता है, टोड का जो प्रोथ होता है ये नुकीला नहीं होता है, ये गोलाईदार होता है, गोलाईदार। फिर अगला है, त्वचा में श्लेष्मा ग्रंथियां अधिक व विष ग्रंथियां कम पाई जाती हैं। मतलब जो मेढक है, मेढक में जो म्यूकस ग्लैंड होती हैं वो अधिक पाई जाती हैं, लेकिन विष ग्लैंड जो होती हैं यानी विष ग्रंथियां जो होती हैं ये कम पाई जाती हैं। जबकि जो टोड होता है, टोड में त्वचा में श्लेष्म ग्रंथियां कम होती हैं, बिल्कुल उसके उल्टा, श्लेष्म ग्रंथियां कम यानी म्यूकस ग्लैंड कम होती हैं और विष ग्रंथियां अधिक होती हैं। फिर अगला अंतर है, मेढक में पैराटाइड ग्रंथियां नहीं होती हैं, पैराटाइड ग्रंथियां नहीं पाई जाती हैं, जबकि जो टोड होता है इसमें पैराटाइड ग्रंथियां पाई जाती हैं या होती हैं। फिर नेक्स्ट है, मेढक के ऊपरी जबड़े में छोटे छोटे नुकीले दांत होते हैं। जो ऊपरी जबड़ा होता है उसमें मैक्सिलरी टीथ पाए जाते हैं, जबकि जो टोड होता है इसमें किसी भी प्रकार के दांत नहीं पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट, मेढक का जीभ का जो पिछला भाग है वो द्विशाखित होता है। जीभ का पीछे का भाग, आगे का भाग तो जुड़ा रहता है, पीछे का भाग स्वतंत्र होता है, तो जो पीछे का भाग है वो दो शाखित होता है, दो भागों में बटा होता है जीभ का भाग। और जो टोड है, टोड का पिछला भाग द्विशाखित नहीं होता है, बाइलोब्ड नहीं होता है। नेक्स्ट, मेढक के पश्चपाद की अंगुलियों के बीच सुविकसित पादजाल पाया जाता है, फूड वेब पाया जाता है। जो पीछे के पैर होते हैं, पीछे के पैरों में की जो अंगुलियां हैं उनमें जाल पाया जाता है और वो विकसित जाल होता है, डेवलप्ड होता है। जबकि जो टोड होता है इसमें मामूली सा जाल पाया जाता है, फूड वेब मामूली सा होता है, मांसल रूप से होता है। फिर मेढक में जो नर मेढक होता है इसमें वाक कोश पाए जाते हैं, वोकल कार्ड पाए जाते हैं, जबकि जो टोड होता है टोड में वाक कोश नहीं पाए जाते हैं, वोकल कार्ड एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट, मेढक में अंश मेखला के अगले भाग से जुड़े हुए एपिस्टर्नम व ओमोस्टर्नम होते हैं। जो मेढक है इसमें जो अंश मेखला होती है उसके अगले भाग से जुड़े हुए एपिस्टर्नम व ओमोस्टर्नम पाए जाते हैं। कि जो टोड होता है इसमें एपिस्टर्नम तथा ओमोस्टर्नम नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, मेढक की जो नवी कशेरुक है, नवी कशेरुक के अनुप्रस्थ प्रवर्ध पीछे को झुके होते हैं। नवी कशेरुकी के जो अनुप्रस्थ प्रवर्ध होते हैं वे पीछे की ओर झुके होते हैं, जबकि जो टोड होता है टोड में नवी कशेरुक के अनुप्रस्थ प्रवर्ध सीधे होते हैं, झुके नहीं होते हैं। नेक्स्ट अंतर है, मेढक की जो मूत्र वाहिनियां हैं, मूत्र वाहिनियां क्लोएका में अलग अलग छिद्रों द्वारा खुलती हैं। जो मूत्र की नलिकाएं होती, वाहिनियां होती हैं, वो क्लोएका में अलग अलग छिद्रों के द्वारा खुलती हैं, जबकि जो टोड होता है दोनों मूत्रवाहिनियां एक ही छिद्र के द्वारा क्लोएका में खुलती हैं, अलग अलग नहीं खुलती हैं। फिर अगला है, मेढक के जो अंडे होते हैं, अंडों का समूह अनियमित आकार का होता है। मेढक में अंडों का समूह कैसा होता है? अनियमित आकार का होता है और अंडों का रंग हल्का काला होता है। जबकि जो टोड होता है, टोड के जो अंडे होते हैं, अंडे दो लड़ियों में गुंथे रहते हैं, दो लड़ियों में गुथे रहते हैं, आपस में चिपके रहते हैं और गहरे काले रंग के होते हैं। उनका रंग कैसा था? हल्का काला, जबकि टोड के अंडों का रंग गाढ़ा काला होता है। तो इस प्रकार से मैंने कई सारे अंतर बताए। आशा है आप सभी लोगों को rana tigrina और bufo में अंतर अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।